अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? Welcome to my channel. आज वीडियो में आपके साथ लेटेस्ट मैंने कुछ अपडेट शेयर करनी है इंटरनेशनल Borders के हवाले से। तो सबसे पहले आपको मैं एक टाइमलाइन बताने लगा हूँ, स्कॉट मॉरिसन ने खुद दी है, जिसमें उन्होंने क्लियरली बताया है कि हम अराउंड इतने परसेंटेज तक वैक्सीनेट कर लेंगे एंड ऑफ ईयर तक। तो वो आपके साथ शेयर करूँगा। उसके बाद बाकी कंटास के सीईओ ने एक लेटेस्ट अपडेट दी है, वो आपके साथ शेयर करूँगा। उसके बाद वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की भी कुछ अपडेट आई है सामने, वो आपके साथ शेयर करूँगा। उसके बाद बाकी कुछ लेटेस्ट और न्यूज़ आई है International Students के हवाले से, Borders के हवाले से भी है। सो वीडियो इन्फॉर्मेटिव है, अगर चैनल पर नहीं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon and all का ऑप्शन जरूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली ऑस्ट्रेलियन Borders के हवाले से अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले अपडेट आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, स्काई न्यूज़ ऑस्ट्रेलियन चैनल पर है। Scott Morrison says Australia can reach the desired 70% vaccination benchmark by the end of the year. तो देखिए, इन्होंने क्लियरली स्कॉट मॉरिसन ने बताया है इसमें कि हम अराउंड 70% तक इन्होंने बताया है कि हम अपने जो सिटीजन्स हैं उनको वैक्सीनेट करेंगे benchmark by the end of the year. तो इन्होंने क्लियरली इस पर बताया है, इस पर एक स्टैंप लगा दी है इन्होंने कि हम अराउंड 70% तक हम वैक्सीनेट कर लेंगे। तो अब देखेंगे किस तरीके से वैक्सीनेट करते हैं। अभी जिस तरह मैंने आपको बताया कि वैक्सीनेशन का जो स्टार्टअप है वो बहुत पहले से बहुत ज़्यादा तेज़ी के साथ जा रहा है, तो शायद इस वजह से इन्होंने सारों ने प्लान किया है, स्टेट्स ने भी प्लान किया होगा कि हम अपने जो सिटीजन्स हैं उनको हम 70% तक वैक्सीनेट करेंगे। जिस तरह बाकी कंट्रीज़ के साथ अब ये एक तरीके से रेस लगा रहे हैं, क्योंकि उन्होंने भी अपने अराउंड 75% तक 80% तक अभी से कवर कर लिए हैं, तो उनको तकरीबन एंड तक by the end of the year तक वो फुली वैक्सीनेट हो जाएंगे। तो इस वजह से इन्होंने भी क्लियरली बताया है कि हम भी 70% तक by the end of the year तक कंप्लीट करेंगे। नेक्स्ट अपडेट यहाँ पर देख सकते हैं, 9 न्यूज़ ऑस्ट्रेलियन चैनल पर है। Qantas has confirmed it will roll out a digital health pass when international flights resume. तो उन्होंने डिजिटल हेल्थ पास की बात की है कि सर्टिफिकेट है, जब वैक्सीनेशन आप कंप्लीट करेंगे, 2 डोसेज लगा लेंगे, उसके बाद एक सर्टिफिकेट मिलेगा, सर्टिफिकेट के रजिस्ट्रेशन करनी पड़ती है, तो वो सर्टिफिकेट के ज़रिए थ्रू हम मतलब फिर फ़्लाइट्स के लिए फिर आगे जा सकते हैं। आगे वो एयरपोर्ट में भी चेकिंग करेंगे, फिर उसके आगे तो फर्दर इन्होंने इसमें बात ये की है कि हम डिजिटल हेल्थ पास जो है फॉर इंटरनेशनल ट्रैवल उसको भी हम रिज्यूम करेंगे आगे कमिंग जब Borders को ओपन कर देंगे। तो अभी Borders का बस मैंने सिर्फ आपके साथ इसमें यह शेयर करना था कि अराउंड देखिए जो हमारा मेन जो टाइमलाइन ही हमारे लिए यही है वैक्सीनेशन है। देखिए टाइमलाइन जो मेन है वो वैक्सीनेशन इसीलिए है क्योंकि जब वैक्सीनेशन कंप्लीट होगी तभी Borders ओपन कर सकते हैं। ज़्यादा परसेंटेज में वैक्सीनेशन होगी तो Borders के चांसेस ज़्यादा होंगे। तो अभी इन्होंने एंड तक बात की है, एंड ऑफ ईयर तक 70% तक इन्होंने बात की है, तो चांसेस इसमें कहीं ना कहीं बन सकते हैं कि Borders ओपनिंग के साथ साथ मैंने वैक्सीनेशन की अपडेट शेयर करनी थी। यहाँ पर देख सकते हैं 12 मिलियन वैक्सीन डोसेज एडमिनिस्ट्रेटेड, अभी अराउंड 12 मिलियन इससे अबव भी हुए हैं, लेकिन वो अपडेट अभी तक नहीं आई। 12 मिलियन से अबव ही अभी तक कंप्लीट हो चुके हैं। तो आगे देख सकते हैं इन्होंने जो पर डे का इन्होंने टारगेट किया है वो अराउंड 2 लाख से अबव टारगेट है इनका, 2,10,742 है अभी।
तो आगे इससे अब फर्दर इन्होंने अराउंड पर डे के अंदर टू लाख से ऊपर टारगेट रखा है। तो आगे कमिंग डेज़ के अंदर ये डे बाय डे इसको इंक्रीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। जिस तरह मैंने आपको बताया है कि इनका टारगेट ज़्यादा से ज़्यादा है, तो सेवेंटी परसेंट इस तरह तो नहीं कंप्लीट होगा कि पर डे के अंदर ये फिफ्टी लगा लेंगे, फिफ्टी थाउजेंड करेंगे इस तरह। तो ये कोशिश करें कि हम ज़्यादा से ज़्यादा पर डे के अंदर वैक्सीनेशन कंप्लीट करें, ताकि जो सेवेंटी परसेंट वाला इन्होंने अभी बाकायदा मीटिंग के अंदर यही डिस्कशन सारी की थी कि हम इसको किस तरीके से कंप्लीट करेंगे, तो इस तरीके से कंप्लीट होगा कि पर डे के अंदर ये ज़्यादा से ज़्यादा वैक्सीनेशन को कंप्लीट करेंगे। और अपडेट में आप लोगों ने देख लिया किस तरीके से इन्होंने स्कॉट मॉरिसन ने क्लियरली इसमें बताया है कि हम अराउंड अपने सेवेंटी परसेंट को वैक्सीनेट कर देंगे सिटीजन्स को।
इंटरनेशनल ज़्यादा से ज़्यादा।
तो इन्होंने जिस तरह मैंने आपको बताया है कि इन्होंने अभी टारगेट ज़्यादा से ज़्यादा इंक्रीज़ करने की कोशिश की है ताकि जो सेवेंटी परसेंट है ये कवर कर सके क्रिसमस तक। आप समझे इन्होंने क्रिसमस तक बात की है क्योंकि इनका मेन फोकस यही है कि हम क्रिसमस तक अपने जो सिटीजन्स हैं उनको वैक्सीनेट करें। तो पहले भी जिस तरह मैंने आपके साथ ये न्यूज़ शेयर की थी, उन्होंने खुद दी थी कि हम क्रिसमस तक हमारा टारगेट है ज़्यादा से ज़्यादा जो सिटीजन्स हैं उनको वैक्सीनेट करना। तो कहीं ना कहीं ये बॉर्डर्स के अब इस तरह चांसेस बनते हैं। देखिए वैक्सीनेशन के साथ ही हमें टाइमलाइन का पता लगेगा कि बॉर्डर्स की टाइमलाइन क्या है। तो जिस तरह अभी इन्होंने क्लियरली बताया है कि हम अराउंड इतने परसेंट तक वैक्सीनेट करेंगे, तो इससे ज़्यादा साफ़ ही मतलब हमें ये ज़ाहिर होता है आगे के बॉर्डर्स को कब ओपन करेंगे। तो by the end of year तक मतलब चांसेस बन सकते हैं बॉर्डर्स के, क्योंकि इनका ये मेन मकसद है कि हम अगर ज़्यादा से ज़्यादा सिटीजन्स को वैक्सीनेट कर देंगे उसके बाद हम साथ साथ बॉर्डर्स को भी हम ओपन करें। उसके बाद बाकी इन्होंने जो वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट की इसलिए बात की ताकि आगे जब ये बॉर्डर्स को ओपन कर सके, जिसके पास वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट होगा उसको अपनी कंट्री के अंदर अलाउ करेंगे, जिसके पास नहीं होगा उसको एयरपोर्ट से ही वापस कर देंगे। इस वजह से वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट इज़ मस्ट। तो आगे बस मैंने क्लियरली इसमें आपको ये बताना था, जो आज की यही एक दो अपडेट्स थी, दो तीन, जिसमें मतलब इन्होंने यही बताया है कि हम कितने परसेंट तक चांसेस है और आगे इनके फर्दर क्या प्लान होंगे। तो बस आज की अपडेट्स यहाँ तक थी। अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना and press the bell icon and उसके बाद ऑल का ऑप्शन ज़रूर प्रेस करें ताकि मेरे आने वाली ऑस्ट्रेलियन बॉर्डर्स के हवाले से लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Thanks for watching.